नमस्कार दोस्तों, क्या आप भी अपने गैलरी से किसी भी फ़ोटो को SD card यानी मेमोरी कार्ड में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं और दोस्तों आपके पास Mi यानी redmi का मोबाइल फ़ोन है, अगर आप भी अपने फ़ोटो को अगर SD card में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि redmi के किसी भी मोबाइल फ़ोन में फ़ोटो को SD card यानी मेमोरी कार्ड में कैसे ट्रांसफ़र किया जाता है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि दोस्तों हमारा जो मोबाइल है उसमें स्टोरेज नहीं होता है तो हम फ़ोटो को अपने SD card में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। तो चलिए दोस्तों सीख लेते हैं कि अगर आपके पास भी Mi का मोबाइल फ़ोन है और आप भी किसी भी फ़ोटो को यहाँ पे अगर SD card में सेंड करना चाहते हैं यानी ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो कैसे कर पाएंगे। उससे पहले आपसे बताना चाहूँगा कि अगर आगे भी इसी प्रकार की वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में जो बेल आइकन आ रहा है उसे प्रेस करके ऑल वाले नोटिफिकेशन पे जरूर क्लिक कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, आपके मोबाइल में एक ऐप होगा फाइल मैनेजर। यहाँ पे दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन में जरूर होगा। सिंपली आपको फाइल मैनेजर ऐप को ओपन कर लेना है। अब इसको जैसे आप ओपन कर लेते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको दो ऑप्शन मिलता है, क्लॉक का और यहाँ पे एक यहाँ पे SD card का, ठीक है। तो दोस्तों इस पे आपको क्लिक कर देना है SD card वाले ऑप्शन पे। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे दो ऑप्शन मिलता है, स्टोरेज और SD card, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं हमारे जो मोबाइल फ़ोन का इंटरनल स्टोरेज है यहाँ पे लगभग भर चुका है और SD card मेरा पूरा खाली है। दोस्तों बता दूँ, अगर आप भी फोटो को अगर SD card में अगर ट्रांसफर करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपके मोबाइल फ़ोन में SD card लगा होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे मोबाइल फ़ोन में SD card लगा हुआ है। अब दोस्तों सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे हैं इंटरनल शेयर स्टोरेज दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों आपका जिस भी फोल्डर में आपका इमेज है सिंपली आपको उसको ओपन कर लेना है। जैसे मेरा DCMI में है, उसके बाद कैमरा में है, तो मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। अब दोस्तों जितना भी मेरा इमेज है यहाँ पे आ जाएगा। सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे दोस्तों सभी पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जितना भी आप फोटो को अपने SD card यानी मेमोरी कार्ड में ट्रांसफर करना चाहते हैं सभी को सेलेक्ट कर लेना है। अगर सभी फोटो को एक बार सेलेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऊपर सेलेक्ट ऑल का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करके आप सेलेक्ट ऑल कर सकते हैं। फिलहाल में मैं यहाँ पे केवल एक यहाँ पे सेलेक्ट करना चाहता हूँ तो मैं इस एक इमेज को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों नीचे का ऑप्शन आपको मिल जाता है यहाँ पे मूव का, तो मूव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे मूव वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा SD card का, तो सिंपली आपको SD card वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कोई यहाँ पे एक फोल्डर चूज कर लेना होगा। जैसे मैं DCMI choose कर लेता हूँ, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन मिल जाता है पेस्ट का, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे यहाँ पे पेस्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे दोस्तों देख सकते हैं जो मेरा यहाँ पे इमेज है यहाँ पे आ चुका है। सिंपली आप दोस्तों इस पे आप देख भी सकते हैं। सिंपली आपको करना क्या होगा, यहाँ पे एक बार बैक आता हूँ और DCM में जाकर यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं जो मेरा इमेज है यहाँ पे आ चुका है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप भी अपने फोटो का SD card में यानी मेमोरी कार्ड में भेज पाए होंगे। आशा करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी।